जय हिंद। इस वीडियो को देखने के बाद आपके 10 नंबर कंप्लीट हो जाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखना। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि मानचित्र को कैसे भरें, भरने का सही तरीका क्या है जिससे आपके 10 नंबर कंप्लीट हो जाएं, अच्छी तरीके से बताऊंगा। और वीडियो पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलो शुरू करते हैं। तो देखते हैं, यहाँ पर दो प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला होता है प्रश्न नंबर चौदहवां और आखिरी होता है अट्ठाईसवां। तो पहले चौदहवां बताऊँगा, उसके बाद में अट्ठाईसवां। तो आपको सबसे पहले निर्देश पढ़ना है, मानचित्र और संबंधी प्रश्न। इसमें क्या लिखा है, निम्नलिखित कथनों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में ये जो चिन्ह बना हुआ है चिन्हित कर नाम का उल्लेख कीजिए। सही नाम व सही अंकन के लिए आपको हाफ और हाफ अंक मिलेंगे, मतलब आधा और आधा नंबर मिलेंगे। जो सही आप लोग जो डालेंगे नाम उसके बाद में और जो जो सही भरेंगे तो आपको और आधा आधा नंबर मिलेगा। कुल मिलाकर आपके एक नंबर कंप्लीट हो जाएंगे एक प्रश्न के। तो ये जो बना हुआ है अंक आपको ऐसे ही फिल करना है। तो कैसे भरना है तो आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसी प्रकार का मिलता है आपको मैप, और यहाँ पर आपके होते हैं रोल नंबर डालना होता है यहाँ पर, उसके बाद में यहाँ पर और यहाँ पर संकेतांक आपको डालना होता है, संकेत और तांक आपको डालना होता है यहाँ पर, जो यहाँ पर ये प्रश्न पत्र में लिखा होता है ये आपको यहाँ पर डालना होता है। तो आप लोग डाल देंगे। जैसे सपोज करो आपका 801 और एन और उसके बाद में जेड है, तो आप लोग ऐसे यहाँ पर फिल कर देंगे। जो रोल नंबर होगा वो आप लोग यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद में अब क्या प्रश्न है, आप लोग उसी प्रकार से मैं जैसे जैसे बताऊंगा आपको वैसे याद करना है, और जो मैं बता रहा हूँ वही आपको अच्छी तरीके से देखना है, और मैं जो बताऊंगा इम्पॉर्टेंट आपको वही तैयार करना है, वही उन्हीं में से फंस जाएंगे। पहला है वह स्थान जहां कांग्रेस का सितंबर 1920 ईस्वी में अधिवेशन हुआ। वह स्थान जहां कांग्रेस का सितंबर 1920 ईस्वी में अधिवेशन हुआ। तो आपको सबसे पहले आपको ये जो होता है ये आपको मैप के पीछे आ सादा पेज होता है, तो आप लोग यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर प्रश्नोत्तर, काले पेन से प्रश्नोत्तर और नंबर, उसके बाद में यहाँ पर चौदह है तो या आप लोग ऐसे चौदह लिखेंगे। उसके बाद में आप लोग यहाँ पर और ये भी लिख सकते हैं मानचित्र कार्य, मान और चित्र, उसके बाद में कार्य, आप लोग ऐसे भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर सभी प्रश्न यहाँ पर उतार लेंगे अच्छी तरीके से, जो जो यहाँ पर लिखा है आपको केवल उत्तर ही लिखना है। तो वह स्थान जहाँ कांग्रेस का 1920 ईस्वी में अधिवेशन हुआ था, तो कहाँ हुआ था वो आपको यहाँ पर लिख देना है सभी के आंसर। तो आपको पहला डालना है यहाँ पर ऐसे, ये आपको एक दो नहीं करना है, जैसे यहाँ पर लिखा था आपको वैसे ही लिखना है, सेम वैसे लिखना है, कोई गलती नहीं करना है। जैसे यहाँ पर लिखा है एक, ये रोमन अंकों में, तो आपको रोमन अंकों में ही लिखना होगा। जो शब्दों में अंकों में लिखा हो तो अंकों में लिखेंगे, जो रोमन अंकों में लिखा है तो रोमन अंकों में लिखेंगे। तो यहाँ पर एक है तो यहाँ पर आप लोग ऐसे डालेंगे कलकत्ता और 1920 ईस्वी में डाल देंगे, या कोलकाता भी आप लोग डाल सकते हैं, कोलकाता और काता। उसके बाद में यहाँ पर और 1920 ईस्वी में आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद में दूसरा क्या है, दूसरा क्या है, वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, आपको यहाँ पर लिखना है। दूसरा आपको ऐसे लिख देना है और कहाँ हुआ था आपको यहाँ पर फिल करना है। तो ये यहाँ पर हुआ था अमृतसर में। कहाँ हुआ था? अमृतसर में। अमृतसर आप लोग यहाँ पर लिख देंगे अमृत, और उसके बाद में सर यहाँ पर ऐसे लिख देंगे। उसके बाद में तीसरा प्रश्न क्या है यहाँ पर, तीसरा प्रश्न है वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो आप लोग यहाँ पर लिखेंगे जहाँ उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो ये यहाँ हुआ था। तीसरा का हो जाएगा लाहौर में हुआ था, जो पंजाब में पाकिस्तान में अब है। तो आप लोग ऐसे डालेंगे ला और हौर, उसके बाद में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी है तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लिख देंगे। उसके बाद में अब चौथा प्रश्न क्या है यहाँ पर, वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ, तो आपको यहाँ पर फिल करना है, चार ऐसे डालेंगे। और वह स्थान जहाँ पर सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ, तो कहाँ हुआ था आपको यहाँ पर लिखना है। तो आप लोग लिखेंगे अहमदाबाद, अहमदाबाद आप लोग ऐसे लिखेंगे। उसके बाद में पांचवा क्या है यहाँ पर, पांचवा क्या है आपको लिखना है वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कांग्रेस अधिवेशन हुआ। तो कहाँ हुआ था उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में? मद्रास, चेन्नई में हुआ था। मद्रास आपको लिखना है और उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में लिखना है। अब उसके बाद में अब इन्हीं को आपको इसमें मानचित्र में भरना है, तब आपके पूरे नंबर मिलेंगे। तो पहला प्रश्न क्या था, वह स्थान जहां कांग्रेस का सितंबर 1920 ईस्वी में अधिवेशन हुआ, तो आपको फिल करना है। तो कहाँ हुआ था 1920 ईस्वी में, तो ये यहाँ पर हुआ था कलकत्ता में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल के कोलकाता में हुआ था। तो आपको लिखना है कोलकाता, कोल और काता। उसके बाद में आप लोग लिखेंगे और ये जो 1920 ईस्वी में आप लोग यहाँ पर ऐसे फिल कर देंगे। उसके बाद में क्या था, उसके बाद में वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो ये कहाँ हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड, आपको लिखना है। जो पीछे अभी लिखे हुए हैं तो अमृतसर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? अमृतसर में। तो आपको यहाँ पर फिल कर देना है अमृतसर, यहाँ पर फिल कर देना है अमृतसर, अमृत और उसके बाद में सर यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद अगला क्या है, वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो आप लोग यहाँ पर लिखेंगे लाहौर में, जो अब पाकिस्तान में है। आप लोगों को लिखना है लाहौर। उन्नीस सौ पहले उनतीस लिखेंगे, उसके बाद में लाहौर ऊपर डालेंगे, ऐसे लिख देना। उसके बाद में अब क्या बता रहा है यहाँ पर, वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ, तो आपको लिखना है वह स्थान जहाँ श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ, तो वह कहाँ हुआ था? अमृतसर में। कहाँ हुआ था? अमृतसर में। तो आपका अहमदाबाद में हुआ था। कहाँ हुआ था? अहमदाबाद में। तो आपको लिखना अहमदा और बाद। अभी अभी बता रहा हूँ कि और भी पाँच नंबर कंप्लीट करने हैं, तो भी आपको देखना है वीडियो को पूरा, तभी आपके दस नंबर कंप्लीट होंगे। उसके बाद में वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो मद्रास चेन्नई में हुआ था उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। तो यहाँ पर आपको फिल कर देना है, पहले लिखना है उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में और यहाँ पर मद्रास आपको डालना है। और हो सके तो आप लोग जो यहाँ पर लिखे हुए हैं इनमें भी आप लोग भर सकते हैं, यहाँ पर भी नहीं भरें तब भी चलेगा। और ऐसे ये आपके पाँच नंबर कंप्लीट हो गए। उसके बाद में अब अट्ठाईसवां क्वेश्चन क्या है, आपको वो भी भरना है अच्छी तरीके से। यहाँ पर ये पहला है अट्ठाईसवां, कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र चिन्ह द्वारा नाम सहित आपको लिखना है। तो आपको सेम वैसे ही लिखना है, मैं जैसे आपको बताऊंगा, जैसे हमने इसमें लिखा है आप लोग ऐसे भी इस मानचित्र में इसी प्रकार ऐसे भी इस तरफ लिखेंगे। तो मैं आपको लिखकर नहीं बताऊंगा, केवल मानचित्र में आपको बताऊंगा, जिससे जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर प्रश्न क्या है, आपको अच्छी तरीके से पढ़ना है। वह वह स्थान जहाँ कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र है, तो आपको फिल करना है वह स्थान जहाँ परमाणु ऊर्जा केंद्र है, तो ये तमिलनाडु में है। तो यहाँ पर तमिलनाडु है, आपको यहाँ पर फिल करना है तमिलनाडु में। यहाँ पर आप लोग फिल करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे लिख देंगे, जैसे बना हुआ था वैसे, जैसे चित्र बना हुआ है वैसे आपको लिखना है। और यहाँ पर कलपक्कम लिख देंगे, कल उसके बाद में पक्कम आप लोग लिखेंगे, जैसे लिखा है सेम वैसे लिखेंगे। और ये तमिलनाडु में स्थित है। उसके बाद में अब अगला कौन सा है क्वेश्चन, आप दूसरा है मुंबई बंदरगाह चिन्ह द्वारा आपको नाम सहित लिखना है। तो मुंबई बंदरगाह कहाँ है, आपको लिखना है इसमें। तो ये यहाँ महाराष्ट्र में है और यहाँ पर है, तो आपको ऐसे लिख देना है, जैसे बना हुआ था ऐसे बना देना है और यहाँ पर मुंबई लिख देना है, मुंबई। उसके बाद में अब अगला क्या है, तीसरा पर्वतीय मिट्टी का क्षेत्र चिन्ह द्वारा आपको यहाँ पर फिल कर देना है। जैसे चिन्ह बने हुए हैं आपको वैसे ही यहाँ पर बनाना है। तो ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख में है, तो आप लोग ऐसे ऐसे यहाँ पर ऐसे बना देंगे, ऐसे सेम ऐसे ही आप लोग लिखेंगे। यहाँ पर इस प्रकार यहाँ पर है, तो आप लोग ऐसे फिल कर देंगे। यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाएगा पर्वतीय क्षेत्र का मिट्टी क्षेत्र। उसके बाद में लौह अयस्क क्षेत्र आपको चिन्ह द्वारा, इस चिन्ह द्वारा प्रदर्शित करना है। तो आपको कहाँ पर लिखना है, तो लौह अयस्क क्षेत्र है, ये तीन चार जगह है, तो आप लोग जहाँ मन चाहे वहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये बहुत सारी जगह है, तो यहाँ पर आप लोग यहाँ पर है लौह अयस्क क्षेत्र, तो आपको जैसे लिखा था ऐसे आपको यहाँ पर ऐसे फिल कर देना है। और यहाँ पर भी है, आपको वैसे ही लिख देना, इन राज्यों में भी लौह अयस्क क्षेत्र है। तो आपको ऐसे ऐसे यहाँ यहाँ जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ आपको ऐसे फिल कर देना अच्छी तरीके से, ऐसे जैसे वहाँ पर बना है चित्र में वैसे आपको लौह अयस्क क्षेत्र। और यहाँ पर इसका नाम भी डाल दे, जैसे ये लौह अयस्क क्षेत्र है तो आप लोग यहाँ पर ऐसे करके लौह और अयस्क क्षेत्र आप लोग ऐसे यहाँ पर डाल देंगे क्षेत्र। उसके बाद में यहाँ पर भी ऐसे जो था यहाँ पर, यहाँ पर पर्वतीय मिट्टी का क्षेत्र था, तो आप लोग ऐसे यहाँ पर डाल देंगे पर्वतीय और मिट्टी का क्षेत्र, आप लोग यहाँ पर भी ऐसे फिल कर देंगे क्षेत्र, ऐसे लिख देंगे। तो आपको ये लिखना जरूरी है। उसके बाद में अब अगला क्या है अभी बताऊंगा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है, आपको वही याद करना। उसके बाद में सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय चिन्ह द्वारा प्रदर्शित कीजिए, ये आपके सिलेबस में नहीं है, आपको दूसरा बता रहा हूँ जो आपके सिलेबस में है। जैसे आ गया कि मैंगनीज क्षेत्र, या फिर आ गया कोई नदी के बारे में, जैसे यहाँ पर आ गया कि कोयला क्षेत्र आपको बताना है या फिर तेल क्षेत्र बताना है, तो जहाँ पर तेल क्षेत्र है वही आपको बताना है। तो जैसे यहाँ पर है कालोल में आपका तेल क्षेत्र है, तो आपको यहाँ पर कालोल में तेल क्षेत्र आपको यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर कालोल क्षेत्र है, यहाँ पर आप लोग फिल कर देंगे, जैसे बना हुआ था आप लोग वैसे ही यहाँ पर ऐसे फिल कर देंगे, तो आपका कंप्लीट हो गया यहाँ पर। तो आप लोग ऐसे ही सेम लिखेंगे, कोई भी आ जाए, और यहाँ पर ऐसे कालोल क्षेत्र आप लोग ऐसे यहाँ पर फिल कर देंगे, यहाँ पर कलोल आप लोग लिख देंगे, आपके कंप्लीट हो जाएंगे नंबर। सेम ऐसे ही लिखा जाता है। हाँ, आप लोग ऐसे जैसे भरना है, जैसे पहला था कोलकाता और 1920 ईस्वी में, तो ऐसे आपको भरना है। उसके बाद में दूसरा क्या था, वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो आपको अमृतसर में हुआ था, तो आप लोग ऐसे दूसरा यहाँ पर रोमन अंकों में डाल देंगे। सभी में आपको डालना है, तभी आपके पूरे नंबर मिलेंगे, तभी एग्जामिनर पहचान जाएगा। और उसी प्रकार इसमें भी आपको भरना है, जो जहाँ पर था पहला या दूसरा जो तीसरा, वैसे आपको यहाँ पर भी भरना है। यहाँ पर ऐसे आप लोग सभी को भर देंगे, जैसे पहला दूसरा और तीसरा यहाँ पर और चौथा, ऐसे आप लोग भरना है। यही जरूर आपको ये जरूरी लगा देना है, इससे एग्जामिनर को पता चलेगा पहला कौन है, दूसरा कौन है और तीसरा कौन है, तो आपको इसको जरूरी भरना है। उसके बाद में अब बता रहा हूँ आपके जो इम्पोर्टेंट है वही आएंगे, इनसे अलग कुछ भी नहीं आएगा। तो चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं आप तक जरूरी पहुंचे। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये सामाजिक विज्ञान की किताब है, मानचित्र का है। आपको भारत में राष्ट्रवाद और उसके बाद में राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन आपको याद करना है, कलकत्ता, उसके बाद में नागपुर, मद्रास और लाहौर आपको याद करना है, भारतीय, और उसके बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महत्वपूर्ण केंद्र आपको ये याद करना है। उसके बाद में भूगोल में आपको क्या क्या याद करना है, संसाधन एवं विकास, मृदा के बारे में, जल संसाधन के बारे में और कृषि के बारे में। उसके बाद में खनिज तथा ऊर्जा संसाधन के बारे में इतना आपको केवल पढ़ना है, स्क्रीनशॉट ले लें और इससे अलग कुछ भी नहीं आएगा, इसी में से आएगा। आप लोग देख सकते हैं जो सामाजिक विज्ञान की टेन ईयर की किताब है उसी में आपका दिया हुआ है, सेम ऐसे ही आएगा। तो आपको ज़रूर उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। ऐसे ही भरना है, मैं जैसे आपको बताया हुआ हूँ ऐसे ही फिल करना, आपके दस नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते अगले वीडियो।